नमस्कार प्रिय मित्रों, आज मैं आपको वृषभ लग्न वालों के लिए जूलाई 2022 का प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं। यह चार्ट है गोचर में घूम रहे ग्रहों का, जो अभी की ग्रहों की पोजीशन दिखा रहे हैं। अब हम देखते हैं आपके लिए जुलाई महीना कैसा रहेगा। सूर्य आत्मा के कारक होते हैं। सूर्य पिता, सरकारी नौकरी। सूर्य जन्म कुंडली में खराब प्रभाव दे तो आपके मान सम्मान में कमी आती है। पिता के साथ रिलेशन खराब होते हैं। कार्य क्षेत्र में बॉस के साथ रिलेशन खराब होते हैं। आंखों की प्रॉब्लम होती है। पिता की हेल्थ खराब होती है। अभी तक सूर्य आपके पहले घर में थे। 15 जून को सूर्य आपके दूसरे घर में आ जाएंगे। 16 जुलाई तक सूर्य आपके दूसरे घर में ही रहने वाले हैं। सूर्य आपके चौथे घर के मालिक हैं। सूर्य आपके दूसरे घर में होने से आर्थिक स्थिति तो अच्छी रहेगी, लेकिन आपकी स्पीच खराब हो जाएगी। आपके स्पीच में अहंकार की प्रतीति होगी। आपके गुस्से और आपकी कड़वी स्विच की वजह से आपकी प्रॉब्लम में बढ़ोतरी होगी। इस बात का आपको ख्याल रखना होगा। फैमिली और कार्यस्थल को आपको बैलेंस करना होगा। कहीं ना कहीं इनके बीच में इम्बैलेंस हो जाएगा। समय के दौरान आपको सूर्य की उपासना करनी होगी। प्राणायाम करने से आपके मन को शांति मिलेगी। आपको अपने आंख का ध्यान रखना होगा। अगर पहले से ही आंखों की प्रॉब्लम है तो आंखों का विशेष ख्याल रखें। पैतृक संपत्ति की वजह से घर में वाद विवाद हो सकते हैं, लेकिन उसमें भी आपकी ही जीत होगी। मांसाहार, शराब और झूठ बोलने से दूर रहे। आखिर में सूर्य का यह गोचर सावधानी के साथ आपके लिए फायदे कारक ही रहेगा। शनिदेव एक पाप ग्रह है। यह वक्री होकर उच्च राशि में बैठे हो तो बहुत ही अच्छा फल देता है। अब शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में वक्री होने जा रहे हैं। 12 जुलाई को शनि वक्री वक्री होकर मकर राशि में आ जाएंगे। 10 अक्टूबर तक मकर राशि में ही रहेंगे और 17 जनवरी को यह वापस कुंभ राशि में आ जाएंगे। सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि आपकी जन्म कुंडली में शनि किस पोजीशन में बैठे हैं। अगर शनि अच्छी पोजीशन में बैठे हैं तो शनि के वक्री गोचर से आपको लाभ मिलेगा। शनि आपके दसवें घर में बैठे हैं। वृषभ लग्न वालों के लिए शनि का यह गोचर बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। नौकरी और बिजनेस करने वालों को सबको शनि फायदा ही करवाएंगे। चिंता या परेशानी से जूझ रहे थे तो वह दूर हो जाएगी। सुख में वृद्धि होगी। रिश्तों में तनाव बढ़ गया था तो वह दूर हो जाएगा। धन की कमी के कारण आप परेशान थे तो अब आप अब आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। शनि के अच्छे फल प्राप्त करने के लिए आपको हनुमान चालीसा के पाठ करते रहने चाहिए। तो यह था वृषभ लग्न वालों के लिए जूलाई 2022 का प्रेडिक्शन। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहें हमारी चैनल। नमस्कार।